I tried 24 hours dropshipping challenge. जी हाँ, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना है। इस वीडियो में हम लोग 24 आवर्स dropshipping challenge करने वाले हैं। बाय द वे, ये जो वीडियो है ये हमारे कोर्स की लास्ट वीडियो होने वाली है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि इस कोर्स में और जरूरत है वीडियोस की। जो कुछ था मैंने आप लोगों को सिखा दिया है dropshipping से रिलेटेड। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट एडवांस लेवल पे जो कोर्स हमारा मास्टर कोर्स आने वाला है ना, वो उसमें हम लोग आगे मूव ऑन करेंगे। अभी इधर हम लोग स्टॉप नहीं कर रहे। हाँ, बाकी की सारी की सारी जो भी चीजें हैं वीडियो के लास्ट में डिस्कस करते हैं कि नेक्स्ट हमारा कोर्स कौन सा होने वाला है, किस रिलेटेड होगा, वो सब कुछ लास्ट में करेंगे। अब इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं 24 आवर्स dropshipping challenge, और इस चैलेंज के लिए हम लोगों को क्या-क्या चीजों की रिक्वायरमेंट्स है, किस तरीके से करना है, सब कुछ डिटेल में आप लोगों को गाइड करूंगा। और जो गलतियां मैंने की हैं और आप लोगों ने वो गलतियां नहीं दोहरानी। फिर बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओके, तो यार हमें अब dropshipping के लिए सबसे पहली जो रिक्वायरमेंट होती है वो हमें विनिंग प्रोडक्ट फाइंड करनी है, विनिंग प्रोडक्ट निकालनी है। किस तरीके से निकालनी है मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूं। अब इधर मैंने एक प्रोडक्ट ऑलरेडी ढूंढ के रखी हुई है।
सो गाइस, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि मैंने एक प्रोडक्ट ढूंढ के रखी हुई है, फोल्डेबल एक्सटेंडेबल ट्रैवल बैग है, ये लेडीज़ बैग है और इसको मैंने प्रोडक्ट सर्च की है, उसके बाद मैंने इसको अपनी वेबसाइट पे लिस्टिंग कर दिया है। ओके, तो ये हमारी प्रोडक्ट है जिसको हम लोग नेक्स्ट आगे चल के सेल करेंगे। सो, मान के चलता हूँ कि आप लोगों ने भी प्रोडक्ट विनिंग प्रोडक्ट एक फाइंड कर ली है और उसे आप लोगों ने अपनी वेबसाइट पे अच्छे से लिस्टिंग वगैरह कर ली है।
सो गाइस, ये प्रोडक्ट है मैंने अपने लिए ढूंढ के रखी है dropshipping के लिए, सही है। इसको मैं dropshipping करूंगा अपने चैलेंज में। अब सेकंड हमारे पास जो चैलेंज निकल के आता है वो ये कि हम लोगों ने प्रोडक्ट तो ढूंढ ली है, लेकिन वो प्रोडक्ट जो हम लोगों ने ढूंढी है वो dropshipping वेबसाइट पे अवेलेबल भी है या नहीं, सही है। ये सबसे बड़ा चैलेंज होता है क्योंकि हम लोग प्रोडक्ट तो ढूंढ लेते हैं, सेकंड नंबर पे हमारे पास वो प्रोडक्ट फिजिकली मौजूद नहीं है, व्हाइट लेबल नहीं है। हमें dropshipping वेबसाइट पे जाके वो ढूंढना पड़ेगा कि हाँ ये अवेलेबल भी है, किस प्राइस में अवेलेबल है, सही है। तो सेकंड काम जो करना है आप लोगों ने जाके dropshipping वेबसाइट्स पे देखनी है, वो प्रोडक्ट सर्च करनी है। मैंने ऑलरेडी निकाल के रखी हुई है, चले मैं आपको दिखाता हूँ।
So guys, H H C drop shipping पे ये जो प्रोडक्ट है वो अवेलेबल है, मैंने ऑलरेडी रिसर्च करके रखी हुई है। सो, इधर अगर मैं आपको सर्च करके भी दिखाऊं, वुमेन बैग लिखता हूं मैं इधर, तो ये चेक करो थर्ड नंबर पे जो ट्रैवल फोल्डेबल बैग है ये अवेलेबल है। अब मैं इस बसड़ में नहीं पढ़ रहा कि कौन सी dropshipping वेबसाइट बेस्ट है और कौन से सप्लायर्स बेस्ट हैं। ऑलरेडी मैं आप लोगों को अपनी प्रीवियस लेक्चर्स में बता चुका हूं कि बेस्ट होलसेल सप्लायर्स Pakistan में कौन-कौन से हैं। आप लोग उन सभी वेबसाइट्स पे जाओ, अपनी प्रोडक्ट को सर्च करो, जिस वेबसाइट पे आपको सबसे कम रेट मिल रहा है आप लोग उस वेबसाइट को यूज़ कर सकते हो। अभी के लिए मैं एच एच सी यूज़ करने वाला हूँ। सो ये जो वेबसाइट है इधर मुझे ये मिल रहा है बैग एक हज़ार एक सौ ग्यारह रुपये में, और मैंने अपनी वेबसाइट पे जो लिस्टिंग की है वो तेईस सौ निन्यानवे रुपये में की है। अभी इधर मैं कैलकुलेशन करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। कैलकुलेटर इधर से मैं ऑन कर लेता हूँ। तेईस सौ निन्यानवे माइनस ग्यारह सौ ग्यारह करता हूँ तो मुझे जो प्रॉफिट आ रहा है वो बारह सौ अट्ठासी है। इसमें से जो शिपिंग चार्जेस होते हैं एच एस सी के आप लोगों को पता होगा वन एटी ये शिपिंग चार्जेस करते हैं और थर्टी जो होते हैं इनके वो बैग मतलब के जो इनकी जो पैकिंग वगैरह होती है उसके ये कट करते हैं। तो ये मैं इसमें से माइनस कर लेता हूँ जो कि बनते हैं टू टेन, माइनस में कर लेता हूँ टू टेन। और तो ये जो प्रॉफिट है ये मेरा इस प्रोडक्ट में से सारा के सारा प्रॉफिट बच के आने वाला है एक हज़ार अठहत्तर रुपये। तो आप लोगों ने मेक श्योर करना है जो भी प्रोडक्ट आप लोग उठा रहे हो उसमें से आप लोगों ने सारी की सारी कैलकुलेशन कर लेनी है कि कितने में हमें मिल रही है और कितने में आगे शिपिंग के बाद हमें बाकी का प्रॉफिट बचेगा।
तो जैसा कि आप लोग देख चुके हैं कि मेरी जो प्रोडक्ट थी बेबी बैग से रिलेटेड थी और वो H H C dropshipping website पे अवेलेबल है। हमारा सेकंड काम भी मुकम्मल हो गया। अब हम लोग थर्ड काम जो करेंगे वो ये कि अपनी एड बनाएंगे, ठीक है। एड तो चलानी है हमने, फेसबुक पे चलाएंगे या टिकटॉक पे चलाएंगे, लेकिन वो एड बनाएंगे। वो एड किससे किससे बनानी है वो देख लेते हैं।
देखो dropshipping में हमारे पास जो प्रोडक्ट होती है उसमें सबसे मोस्ट चैलेंजिंग पार्ट होता है हमने उसका ऐड क्रिएट करना है। ऐड क्रिएट करने के लिए पर्सनली जो मैं टेक्निक यूज़ करता हूँ वो सबसे पहले यूट्यूब है। यूट्यूब पे जाके मैं अपनी जो भी प्रोडक्ट होती है उसको मैं सर्च करता हूँ सिंपल से। हंड्रेड परसेंट चांसेस होते हैं कि वो जो प्रोडक्ट है मुझे उधर से मिल जाती है। अब ये चेक करो, मैंने baby girl travel bag search किया है और पहले नंबर पे ये जो वीडियो है, ये जो प्रोडक्ट की वीडियो है मुझे इधर से सोर्सिंग हो गई है। सेकंड नंबर पे मैं जाता हूँ फेसबुक पे। फेसबुक पे भी आप लोग जाके अपनी प्रोडक्ट की रिसर्च कर सकते हो। जैसे कि मैंने इधर सर्च किया है फोल्डेबल ट्रैवल बैग और ये चेक करो काफ़ी ज़्यादा स्टोर्स मुझे शो हो गए हैं। अब इधर स्पेसिफिकली ये जो स्टोर है मैं इसको ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। ये जो फोल्डेबल ट्रैवल बैग ही सेल कर रहा है और इधर से आप लोगों को ईजिली इनकी वीडियोस वगैरह भी मिल जाएंगी। सो आप लोग इधर से भी सोर्सिंग कर सकते हो। थर्ड वन जो मेथड है वो है टिकटॉक। टिकटॉक पे भी आप इधर टिकटॉक क्रिएटिव सेंटर पे आओ, सर्च करो अपनी प्रोडक्ट से रिलेटेड कीवर्ड। अभी मेरा अकाउंट इधर लॉगिन नहीं है, सो नहीं तो मैं आप लोगों को इधर से प्रोडक्ट सर्च करके दिखा देता। टिकटॉक को मैं थर्ड वन पे इसलिए रखता हूँ क्योंकि इधर अक्सर आप लोग देखो वाटर मार्क वगैरह आ रहे होते हैं या वीडियोस पे कुछ ना कुछ उन्होंने मेंशन किया होता है। अब इधर आप लोग मेरी अगर वेबसाइट पे आते हो, नीचे मैंने एक वीडियो लगाई हुई है, इस वीडियो को मैं आप लोगों को प्ले करके दिखा देता हूँ। इधर आप लोग अगर देखो तो इस वीडियो में ऊपर ये चेक करो सेवेंटी परसेंट ऑफ का मैंने ये लगाया हुआ है और सेकंड नंबर पे ये लिमिटेड ऑफर शॉप नाउ लिखा हुआ है। ये किस वजह से लिखा हुआ है क्योंकि मैं आपको बताता हूँ, जब मैंने ये वीडियो उठाई थी ये मैंने टिकटॉक से उठाई थी और इसके ऊपर उनके स्टोर का नाम लिखा हुआ था। सो मैं इसीलिए इसको प्रेफर नहीं करता टिकटॉक को, क्योंकि इधर ज़्यादातर जो भी वीडियोस मिलती हैं हमें उन पे कुछ ना कुछ लिखा हुआ होता है। सो मेक श्योर करना है आपने जो भी वीडियो उठा रहे हो वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो, उसमें कोई भी चीज़ ना हो। इसलिए मैं आपको प्रेफर करूँगा कि आप लोग फेसबुक पे जाके सर्च कर लो या आप लोग यूट्यूब पे सर्च कर लो, आप लोगों को ईजिली वो प्रोडक्ट की जो वीडियो है वो मिल जाएगी। अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं ये वीडियो, इसमें अब देखो कोई भी चीज़ नहीं है, कोई स्टोर का नहीं मेंशन नहीं है, कोई भी वाटर मार्क नहीं है, कोई चीज़ भी नहीं है। सो हमारा फर्स्ट काम कंप्लीट हो गया। सेकंड चीज़ जो आती है इसका वॉइस ओवर। कोशिश करनी है आप लोगों ने dropshipping के लिए अपना ही वॉइस ओवर ऐड करना है, इससे आप लोगों की ऐड जो होगी वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी निकल के आएगी। अगर आप लोग वॉइस ओवर नहीं कर सकते तो कि कोई लेडी होगी आपके घर में या व्हाटएवर जो भी आपके कोई रिश्तेदार हैं उनसे आप लोग वॉइस ओवर करवा सकते हो, अदरवाइज़ आप लोग खुद भी कर सकते हो।
ऐड आप लोग देख चुके हो। इस ऐड में मैंने क्या किया है मैं आप लोगों को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं। आप लोगों ने कुछ गलतियां हैं जो आप लोग करते हो वो नहीं करनी। वैसे तो मैं अपनी लास्ट वीडियो में आप लोगों को वो सारी की सारी मिस्टेक्स बता चुका हूं, लेकिन फिर भी मैं इधर दोबारा से एक्सप्लेन कर देता हूं। आप लोगों ने जो ऐड बनानी है उसमें आप लोगों ने जो वीडियो लगानी है वो किसी की डिट्टो कॉपी पेस्ट नहीं मारनी। आप लोगों ने अगर उठा भी रहे हो तो थोड़ी सी शफल कर लो, आगे पीछे कर लो, कट मार दो, थोड़ा आगे वाला पार्ट पीछे कर लो, उसको शफल कर लो। बैकग्राउंड में जो म्यूजिक चल रहा है उसको चेंज कर लो या अपना वॉइस ओवर जनरेट कर लो, क्योंकि अगर कारोबार ही करना है तो यार खुल के करो ना, किसी का क्यों कॉपी पेस्ट मार रहे हो। तो ये चीज है, ऐड आप लोगों ने देख लिया, मैंने ऑलरेडी बना चुका हूं। अब बारी आती है इस ऐड को रन करने की। एड रन हम लोग करेंगे अपना टिकटॉक एजेंसी अकाउंट पे। जी हाँ, जैसा कि लास्ट हम लोगों ने अपना फेसबुक एड रन किया था, उसमें मैंने आप लोगों को ऐड चलाना सिखाया और हमारे जो भी रिजल्ट्स आए थे वो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए थे, केस स्टडी सारी शो कर चुका हूं। अब लेकिन अभी तक हम लोगों ने टिकटॉक ऐड नहीं चलाई, तो आज हम लोग चलाएंगे टिकटॉक ऐड इसी प्रोडक्ट की और देखते हैं कि हमें क्या रिजल्ट्स शो होते हैं।
अब इधर स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हैं मैंने अपने Shopify स्टोर ओपन कर लिया और एनालिटिक्स के सेक्शन में टोटल ऑर्डर्स आपको तीन शो हो रहे हैं और हमारे जो ऑनलाइन सेशन है चार सौ छियासठ आए हैं। टोटल जो मुझे सेल जनरेट हुई है वेबसाइट पे सात हज़ार एक सौ सतानवे रुपये की सेल जनरेट हुई है। नीचे अगर मैं आपको इनका कन्वर्जन रेट चेक करवाऊँ, ये हमारा कन्वर्जन रेट रहा है और ऑर्डर्स की जो वैल्यू थी एवरेज दो हज़ार तीन सौ निन्यानवे, जो कि मैं ऑलरेडी आपको दिखा चुका हूँ। मेरे बैग की मैंने जो प्राइस रखी हुई है वो ये थी, ये वही ट्रैवल बैग है। ओके, सो तीन ऑर्डर्स हमें टोटली रिसीव हुए हैं वेबसाइट पे। इसके अलावा एक ऑर्डर हमें रिसीव हुआ था व्हाट्सएप पे और एक ऑर्डर मुझे टिकटॉक पे। टिकटॉक पे इस तरीके से हुआ कि जब आपको पता है ऐड हम रन करते हैं तो उसकी ऑर्गेनिक रीच भी आती है, उसके बाद काफ़ी हाई चांसेस होते हैं कि उनमें से भी जो लोग इंटरेस्टेड होते हैं वो रीच आउट करें आपको, तो उधर से भी वो ऑर्डर कर देते हैं। सो टोटल मुझे पाँच ऑर्डर रिसीव हुए हैं, तीन इधर वेबसाइट पे। इन पे कितनी स्पेंडिंग हुई है पहले मैं आप लोगों को वो दिखा देता हूँ। ये मेरा टिकटॉक का एड्स मैनेजर ओपन है, आपके सामने चेक कर सकते हो। टोटल कन्वर्जन जो है इधर शो हो रही है तीन क्लिक्स आए हैं हमें आठ सौ तिरपन, इम्प्रेशन तीस हज़ार थे जो कि आई थिंक मुझे लगता है बहुत कम थे। सेकंड नंबर पे जो कॉस्ट मेरी स्पेंडिंग हुई है छः चौरानवे यू एस डी। अब हम लोग कैलकुलेशन कर लेते हैं कि हमें कितना प्रॉफिट हुआ है और कितनी हमारी स्पेंडिंग पे क्या प्रॉफिट निकल के आया है।
तो जैसे कि मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि मुझे इस प्रोडक्ट में जो प्रॉफिट हो रहा है वो एक हज़ार अठहत्तर रुपये हो रहा है, सब कुछ चार्जेस वगैरह निकाल के dropshipping के। अब एक हज़ार अठहत्तर में से मैंने अब अपनी कॉस्ट निकालनी है जो कि मैंने एड्स पे स्पेंडिंग की है। टोटल मुझे आए हैं पाँच ऑर्डर्स। अगर मैं एक हज़ार अठहत्तर को मल्टीप्लाई कर देता हूँ पाँच के साथ तो ये मुझे प्रॉफिट मतलब कि इतनी मेरी सेल्स आई हैं, पाँच हज़ार तीन सौ नब्बे रुपये की सेल्स जनरेट हुई हैं। अब उसके बाद अगर मैं बात करूं अपनी एड कॉस्ट की तो साठ डॉलर्स पाकिस्तानी, अगर मैं डॉलर का रेट चेक करूं तो दो सौ पचहत्तर बन रहा है, दो सौ पचहत्तर ज़रबे सात, ओके। और इसको हम लोग माइनस कर लेते हैं फाइव थ्री नाइन ज़ीरो। ये अपनी जो प्रॉफिट है टोटल निकल के आई है तीन हज़ार चार सौ पैंसठ।
सो गाइस, जैसा कि आप लोग देख चुके हो कि मैंने जो प्रोडक्ट चलाई थी सिर्फ और सिर्फ 24 आवर्स के लिए चलाई थी और सारा का सारा डाटा आप लोग देख चुके हो कि कितनी मेरी इन्वेस्टमेंट हुई है और मुझे कितने ऑर्डर्स रिसीव हुए हैं, कितने इंप्रेशन है, सब कुछ मैंने आप लोगों को केस स्टडी शो करवा दिया है। आप लोगों को वीडियो कैसी लगी है लाजमी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। और नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम अपने आने वाले कोर्स से रिलेटेड कि कौन सा कोर्स होने वाला है। तो मैं आप लोगों को बताता चलूं, हम लोग अब dropshipping कोर्स हमारा इधर एंड हो चुका है। अब नेक्स्ट कोर्स की तरफ मूव करते हैं जिसमें हम लोग वन प्रोडक्ट स्टोर क्रिएट करेंगे और उसके बारे में कंप्लीट एक कोर्स बनाएंगे। एडवांस कोर्स होने वाला है, अब बिगिनर्स वाला काम नहीं होगा कि मैं आप लोगों को थोड़ी थोड़ी चीजें नहीं बताऊंगा कि इधर से ये करना है, इधर से ये करना है। ये अब कोर्स जो है वो थोड़ा सा एडवांस चलेगा। सो लाजमी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, मैं बार बार कह रहा हूँ, नोटिफिकेशन बेल लाजमी ऑन करना ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलते रहे। मिलते हैं भी अपनी नेक्स्ट किसी वीडियो में। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज।